सर नमस्ते आपका परिचे दीजे थोलसा मेरा नाम विजय यादो मैं माली नगर कालुका माइचिरस जिल्ला सौलापुर से हूँ अच्छा यहां पर आभी जो आपका बगिचा है कितने पोदे हैं सब कुल मिला के पाच सो पचास पोदे हैं सब आपके जो बगिचा अपनी देखा अभी जो फ्लावरिंग हो रहा है वह मिला के सब मिला के 1100 पेड़ है अभी मुझे बताए कि अभी जो आपका यह जो बगिचा है इसका अभी कब पकड़ा आपने इसको जो बाहर है और 22 नुवंबर को इसको पहला पानी दिया था इस पहला पानी दिया था मुझे अभी बताए कि 22 नुवंबर के हिसाब सेटिंग हो रहा है हो यह स्ट्रोक वगरे कैसे लग रहा है बहुत जबर्दस ट्रोक है और जो जो बोलते हैं बाइस युक्सेल फ्लावर जो है उसकी जो संक्या है बहुत ज्यादा है मतलब जो मादा फ फ्लावरिंग दोनी साथ में है अभी थोड़ा साम बाहर से जाएंगे अंदर तो है सब देख सकते लेकिन मुझे आपको यह पूछना यह है कि अभी इसको आपने जो यह साल में क्या इसाचेंज किया किया इसाचेंज बहुत बढ़ा चेंज हो आई साल बोले तो इसको पह है हमने रेस्ट किरेट ही हम स्वाल चार्जर टेकनोलोजी तो उसका यूज किया है और उसी के हिसाब से अभी जो जो दिखरerek आपको जो मेरेकल बोल रहे है ओडिकेन है कि यहां पर आपने जो बता है कि यहां पर आपको जो शुगर फेक्ट्रीज से यह पते के ऊपर उसका राख यहां जमा हो रहा है इसमें उसका जो पत्तियों की जो डिवलपमेंट है जबरदसर लगमेंट है, मैक्जिमम जो क्लोरोफिल जो है पतो में उसकी मातरा जादा है, इसलिए इस साल तो लग रहा है कि साइज के लिए जो किसान जो कुशिश करते हैं, अलग-अलग के केमिकल फरेडलाइजर यूज करते हैं, उसकी हमें ज़रत ही नहीं पड़ेगी, य निव बड़ेगी, यह अब इतना शेटिंग हो गया है, फिर भी नया फूल आ रहा है, और इस बगईचे का बोले तो अभी नेचरल जो बोलते हैं, अल्चा अब नेचरल जो बोलते हैं न, इतना बार फसा हुआ है, अच्छा मतलब थंड में या बोरिश में थंड थंड थ अच्छा आया था, उसमें उसमें भी यह फस गया था, उसका भी इस पर असर हुआ, मगर इस ट्रिट्मेंट की वज़ए से, सभी प्रोब्लेम से उभर कर उभर कर उभर कर उसने यह सब सेटिंग रहा है, ओके, मुझे और एक जानकरे लेना है आपसे, अभी आंदर तक हम कर यहां पर देखेंगे, तो अंदर भी जा सकते हैं, दूसरा एक है कि थोड़ा सा फटा-पटा हम देखेंगे, तो सेटिंग वगरा जो है, वो जब बहुत ही जबरदस्त है, बरबर है, तो मुझे आपको यह पूछना है कि आये ना, थोड़ा सा यहां पर अभी देख रह यहां पर आ रहा है, तो मैं आपको यह तरफ से जो अभी पूछ रहा हूं, कि आपको जो फूल है, या फल लगा हुआ है, जो सेटिंग है, उसका क्लारीटी बहुत अच्छ है, और में स्टेम पर हो, वो बहुत ही इंपोर्टन है, मतलब इसका साइज जो है, वो कम से कम 500 से आप해 देख रहा एता है, तो अभी यहां पर देख रहा है, आपए थोड़ासा थोड़ासा मैं जान करी दिएजया है कि अभी जो समझів उड्र हुआ है तो इसके सवाल मुझे यह ब्ूछ नाया अबको ? Soil Charger Technology आप रेस्टे यूज़ कर रहे है रेस्टे ही उसका क्या एडवन्टेज लग रहा है एडवन्टेज तो अभी मैंने बताया कि क्यान पी जबरदस्त है ओक उसे के हिसाब से अभी न्यू बर्ड्स भी निकल रहे है ओके पहला सेटिंग भी साइज ले रहा है और अभी इसके अंदर मैं देख रहा हूं कि मदुमख्या बहुत है अभी भी डाही मैंने हो गए हाँ अभी इस प्लोट को फिर भी जो हनी बीज है हाँ मदुमख्या वह बहुत ही जबरदस्त है क्रोस पॉलिनेशन ज्यादा तरे बहुत अच्छा हो रहे है और यह जो देख रहे हम अभी कि अभी भी आपे मदुमख्या देख सकते तो मुझे और एक अच्छा पूछना है कि जो आपकी फल लगे हुए वह बहुत ही बिख्री हुए और एकदम से सटीक मातरा में बहुत अच्छी तरह सी लगी है बहुत सेप्रेट है जाने बहुत बिखर गए पेड़ बिक मैंने बहुत कम खर्चा आया है अभी तक पहले तो फ्लावरिंग के लिए बहुत खर्चा करना पड़ता था क्या बोलते बूम फ्लावर होगा उसका कोई इस्तमाल नहीं किया है मैंने ओके ओके नैचरली सब इसमें जो इस साल कुछ नहीं लगा और पत्तिया पत्ति की कियो उसका कैसे स्तमाल किए इस प्लाट को सिर्फ दो ही बार मानको जेब तो यह मपंचियस बार यूज किया है और उसके साथ पहले क्लोर हो लिया था उके उसके बाद में उसको कुछ दिया नहीं नहीं करे फंगी साइड हो सिर्फ इसको पेस्ट-पाईटर और फंगी क्ल केमिकल करते हैं हां और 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 जिरत बहुत लिए है मितलब मेरे सबसे कितना मेने का हुग वह बहुत अब बता है बाई जो सबसे तो बॉले तो सेटिंग अच्छा और है बरावर है। सबसे इंपोर्टेश कि नहीं कुछ पीमारी नहीं कुछ शुण नहीं कि एक फॉर्करे उपर कोई सबस्क्राइब यह उपर फंगस कोई सबस्क्राइब कर देखिए कि वह जो डिल्पमेंटेप फ़ल का वह बहुत बड़िया हो रहा है तो इसकी सहर strive थे खर्चे में अब अब तांतर चिया थे एक produkt है ढूल और यह चाहँ आज़े ओपुण mix की कमहीं सिर्फ इसको फ्लावर चार्जर फ्लुट चार्जर और क्रोप चार्जर साथ में होटर चार्जर दिया है हमने ठेखा है पूरा, सर आईए है न यहां पे बाट बता ही आप यहां पे सर को अभी अब के साथ यह चुरू किया था लेकिन यहां वसके से आपको पहले से मालूम था मुझे पहले से मालूम था मैंने यूटूब पे जो वीडियो आता है उसमें राम मुखेकर ने सर ने जो वीडियो डाला था वो देखा और उनसे बाद चीद की और रेश्टर टीट्मेंट से ही स्वाइल टेकनोली चालोगी अभी तक इस वहता है वह चार्जर इसको बहुत ज्यादा मात्रा में दिया है क्यूंकि वह जो बाहर पकडने का जो वक्ता हां उस वक्लाइमेट भूत ही खरब ता हां और उसका अब हलांएमेट मेंने इस बगई चो बाहर पकड़ा है इसेह साब से अभी अभी यहां पे जो ओनना और बहुत ही जबर्दो दिख रहा है मतलब यह नया जैसे कि अभी बाहर पकड़ने के जो निकलता है पहले महिने में जहां भी कम था वह अभी नया फ्लावरिंग हो रहा है जो जो ब्लैंक स्पेसिस थे अभी बर रहे हैं और पुरा पेड एक सरका हो रहा है यहां पी देख सकते कि यह पूरा भी भर रहा है आगे से और जो जो पुराना सेटिंग उसका भी साइज अच्छा हो रहा है साइज बहुत हो रहा है अभी ओके मुझे अभी एक बात पूछने आपसे कि अभी आपने जो अभी यह जो डिवलप्मेंट दिख रहा है इसके इसाब से यह आपके में जो केमिकल फरिटलाइजर है उसका यूज मत करना और ज्यादा से ज्यादा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे और इसमें से अगर क्यानवपी फर्ल आपको ज्यादा मात्रा में दिखे तो ही आप स्वाइल चार्जर टेकनोलोजी का यूज कीजिए कि आपकी ज दवा नहीं है कि वह मार दिया और देख लिया 10-15 दिन में यह जो इसमें कोई प्लाइंट ग्रोथ रेगुलेटर भी नहीं है इसमें जो बोलते हैं पीजेर वो नहीं है इसलिए तो खाना है फॉसल से जो मिलता है उस इस पर बेस्ट यह टेकनोलोजी है ओके ओके मैक्सिमम कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सिजन का इदर मेंटेनेंट रेशो है वह बहुत अच्छा दिख रहा है कि मतलब सेंद्रिय कार्बन के और अर्गैनिक कार्बन बहुत क्या बढ़ी ऐसे बंचेस में फूल आते हैं अभी जो बोलते हैं सनलाइट नहीं है आज भी दूप नहीं ह इचने दो तीन मेने आपके बहुत ही मुश्किल गये है फिर भी आभी वही पिरेडा भी आ रहा है दो तीन दिन क्लाइमेट चेंज हुआ है मगर इस पर कोई साइड इफेक्ट नहीं उसका दिख रहा है अपको कोई डर नहीं कि चलो दावा लेके फवारा मार देया इसा न ज्यादा खर्चे का नहीं मतलब मौसम खरब हो गया तो इसके ओपर फंगस का अटेउग होगा इसा पुछ आपके दिमाग में नहीं नहीं पहले साल जैसे कुछ नहीं इस साल उस उसका खयाल दिमाग से ही निकल गया है डर निकल गया और मार्त हम उसका यूस भी नहीं करत हो गई और स्टिमुलेंट खतम हो गया और पेस्टिसाइज खतम हो गया तो आपका खेती तो एक टेंशन प्री हो गया है अभी कार्बन नाइट्रोजन रिशो भी कुछ लोग ऐसे सोच रहे हैं कि यह वाले कुछ किसानों को स्पेशल ट्रीटमेंट देते हैं वह बताते नहीं किसी को अईसा लग रहा है आपको इस इसलिए मेरे पास एक एक्जामपल है इसका आज रामुखेकर सर पहली बार ही मेरे प्लोट पर आये हैं और उनके बिना ही मैं फोन कॉल पे ही आज सिर्फ आज तक हाँ सिर्फ फोन कॉ कॉल पे ही ऊट्रीटमेंट यूज कर रहा हूँ और उसका ही नतिजा है मतलब फोन कॉल पे ले रहे हैं पहले बहुत थे पैशा देखकर क्या बोल रहे हैं हम जो बोलते हैं अकल साथ में ले रहे हैं वह सब अभी हमने बंद कर दिया है उसकी कोई जरुवत नहीं पड़ती और नेचरली सब न्यू बर्ड्स फ्लाउरिंग हो रहा है मतलब जो आप गैरेंटीड खेती बोलते हैं सम्रुद्ध खेती सम्रुद्ध खेती शाश्वत बनेगी ऐसा लग रहा है आपको आप तो अलड़ी एक टीचर हो अभी मैं टीचर हो है तो आप टीचर को भी कंट्र करते हों तो आपको यह मालूम है जो नए किसानी क्या सिक लेना चाहिए कि यहें च्छ खेती करने का तरीका ईल में देति हैं कशनतों यूसरियल ख़ार्श सरुय खरक आयए अलधीन तो स्का यूज खर्तार हुआ् चाहिए अप्स कर स्क पहुलीन है कि अटेम उन्य क्लों ह